जय बाबा की। मेरा नाम हर्षिता गोला है और आज जो हम इस वीडियो में देखेंगे, मैं आपको सारे स्टेप्स बताऊंगी कि पूरी प्रक्रिया में कितने स्टेप्स होते हैं और किस स्टेप के बाद कौन सा स्टेप आता है। तो स्टेप नंबर वन होता है कि आपको darbar जा कर के पहले अपना रजिस्ट्रेशन करवाना होता है, ठीक है। पहला स्टेप है रजिस्ट्रेशन करवाना। तो पहला रजिस्ट्रेशन करवाना, इसके लिए आपको काउंटर पर जाना पड़ता है। मैंने एक वीडियो डाल रखी है कि टोकन कहाँ से मिलते हैं ऐसे करके, तो आप वो वीडियो देख लेना, ठीक है। और एक वीडियो वो ज़रूर देखना है आपको कि karaulisarkar darbar, karaulisarkarkanpur darbar के दर्शन, उससे आपको पूरा darbar में क्या चीज़ कहाँ है वो चीज़ें पता पड़ जाएंगी, ठीक है। तो सबसे पहले रजिस्ट्रेशन करवाना होता है। रजिस्ट्रेशन के लिए आप, अ, उस वीडियो में आपको पता पड़ जाएगा कि कहाँ से रास्ता है, वहाँ पर जाएंगे। सौ रुपये का एक कार्ड बनता है, ठीक है। तो वो कार्ड इसलिए बनता है क्योंकि जो भी आप darbar से चीज़ें लेते हैं, जो भी आपके ट्रांजैक्शन होते हैं, लेन देन होता है, सब उसी कार्ड के थ्रू होता है। आप उस कार्ड, आप जब भी darbar से कुछ भी चीज़ लेनी होती है तो आप उस कार्ड को हमेशा अपने पास रखें, ठीक है। जब भी darbar आएँ वो कार्ड लेकर के ही आएँ, ठीक है, कि आपका रजिस्ट्रेशन हो जाता है, एक पंजीकरण हो जाता है। आपको कुछ भी चीज़ लेनी है आप उस कार्ड में रिचार्ज करवाएंगे, ठीक है। तब आप उस कार्ड को लेकर के जिस भी काउंटर से वो चीज़ मिलेगी वो कार्ड फिर आप उस काउंटर के पास लेकर के जाएंगे, वो उसमें चेक करेंगे कि भाई इसमें रिचार्ज हुआ हुआ है इस चीज़ का, तो वो आपको वो चीज़ दे देंगे, ठीक है। ऐसे करके ये चीज़ चलती है। तो पहला हुआ आपका पंजीकरण यानी कि रजिस्ट्रेशन। अब आपका रजिस्ट्रेशन हो गया, ठीक है। अब step number second, step number second में क्या है कि आपको अर्जी खरीदनी होती है, ठीक है। अर्जी मतलब कि प्रसाद खरीदना होता है। उस प्रसाद में या उस अर्जी में क्या-क्या होता है, माँ का श्रृंगार रहता है, थोड़ा सा कुछ मतलब जो भी रहता है उनका भोग लगाने का वो रहता है, जैसे कभी रबड़ी, गोला, ऐसे नारियल, ये सारी चीज़ें रहती हैं। नारियल तो रहते ही रहता है। हाँ, मुझे और ज़्यादा ध्यान नहीं, माँ का श्रृंगार मेन रहता है, नारियल रहता है और थोड़ा ऐसे कुछ रबड़ी वगैरह रहता है और, और आपका चुनरी रहती है छोटी सी, ठीक है। ये चीज़ें ही रहती हैं, ठीक है। ये, ये चीज़ें रहती हैं। उसके लिए आपको जो स्टेप नंबर सेकंड है अर्जी बंधन, ठीक है। और जब आप पहली बार अर्जी लगा रहे हैं तो हाथों हाथ बंधन भी ले लें, ठीक है, क्योंकि बिना बंधन लगाए त्रिशूल पकड़ना नहीं है। आगे चल के बताऊंगी कि त्रिशूल भी पकड़ना होता है। तो आप अर्जी बंधन करने के साथ, मतलब अर्जी लेने के साथ साथ ही बंधन भी ले लें। और बंधन आप उन उन लोगों के लिए ले लें जिन जिन लोगों को आप डीएनए में रखना चाहते हैं, ठीक है।
डीएनए में ज़्यादा लोगों को नहीं रखना है। मैंने पहले भी एक वीडियो डाली है डीएनए क्या होता है। आप ये जो maababakipyariharshii चैनल है, इस चैनल पर जा कर के पहला ऑप्शन आएगा होम, दूसरा ऑप्शन आएगा वीडियोस। तो आप वीडियोस में जाएं, वीडियोस में जाते जाएं, जाते जाएं और देखते जाएं कि आपकी काम की कौन सी वीडियो है, कौन सी वीडियो नहीं है, ठीक है। ये काम आप कर लें। फिर क्या है, आपने अर्जी खरीद ली, ठीक है, बंधन खरीद लिया। अब आप सबसे पहले बाबा के दरबार में जाते हैं। साइड से बाबा के दरबार में साइड से रेलिंग लगी हुई है, उस रेलिंग में चलते चले जाते हैं और वहाँ पे पंडित जी आपको मिलेंगे। तो पंडित जी को आप वो अर्जी देते हैं, मतलब कि वो प्रसाद देते हैं, वो उसका बाबा को भोग लगाते हैं, जो भी वो करते हैं, ठीक है। और आप पंडित जी से कहते हैं कि पंडित जी ये बंधन बांधना है, तो पंडित जी आपको बता देते हैं कि भैया ऐसे ऐसे बंधन बांधना है। आप वहाँ पर बंधन बांध लेते हैं और आप साथ ही उनसे भभूत लेना मत भूलना, ठीक है। आप जितनी बार दरबार जाएँ भभूत ज़रूर लें, ज़रूर लें। जितनी बार आपके चक्कर लग रहे हैं उतनी बार भभूत लें। दिन में दो तीन बार, दो तीन बार आप भभूत ले लिया करें, ठीक है, ताकि आप इकट्ठी कर सकें भभूत को और अपने घर ले जा कर के रख सकें और उसका सेवन कर सकें, ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा। ये वाली चीज़ हुई। अब आपका बाबा के दरबार में अर्जी लग गई। अब उसके बाद माँ के दरबार आपको जाना पड़ता है। karaulisarkar darbar kanpur के दर्शन जो हैं वो वीडियो ज़रूर देख लेना, आपको पता पड़ जाएगा कि माँ के दरबार कैसे जाते हैं। तो आप माँ के दरबार जाते हैं अर्जी लेकर के, ठीक है। आपने बंधन तो बांध ही लिया होता है, जिन लोगों के नहीं बंधा है, जो लोग जैसे घर पर हैं जिनको डीएनए में रखना है उनके बंधन आप रखे रहिए, ठीक है। और हाँ, यहाँ पर बता दूँ, जो लोग बंधन नहीं बांधना चाहते हैं आपके डीएनए में से कुछ लोग होते हैं नहीं वो हम, हम नहीं बांधेंगे बंधन ऐसे करके, तो कोई परेशानी नहीं है, उनकी बॉडी से टच कराइए वो बंधन। शिव जी या फिर बाबा की मूर्ति के पी-, बाबा की फ़ोटो के पीछे वो बंधन रख दीजिए, बाबा से विनती करते हुए कि बाबा हमारा ये जो भी है, इस जिससे रिश्ता जो भी है, ये बंधन नहीं बांधना चाहता, तो प्लीज़ मैंने उसकी बॉडी से टच करा के आपके पास रख रही हूँ या रख रहा हूँ, आप उसकी सुरक्षा करना, ऐसे करके हो जाएगा, ठीक है। बंधन की भी मैंने एक वीडियो डाल रखी है, दो तीन वीडियो डाल रखी है कि बंधन कैसे कब कब खंडित, खंडित होता है और बंधन कब बांधना चाहिए और कैसे बांधना चाहिए, ये आप एक बार वीडियो देख लें, आपको समझ आ जाएगा, ठीक है, कि कब एक्सपायर होता है, ये सारी चीज़ें आपको वहाँ पता पड़ जाएंगी। ये हुआ, ठीक है। फिर आपने माँ के दरबार में जो पंडित जी होंगे उनको वो अर्जी दे दी, वो आपको जो भी रखना होगा उन्हें रख लेंगे और वापस से आपको दे देंगे, ठीक है। वहाँ से आप ले लें और फिर उसके बाद त्रिशूल पकड़ के माँ के सामने अपनी हर एक परेशानी बोलनी है। और जब बाबा के दरबार भी जाएंगे ना तो बाबा के सामने भी अपनी सारी परेशानियाँ बोलनी है और माँ के दरबार में त्रिशूल पकड़ के एक एक परेशानी आपको बोल देनी है, ठीक है। किसी दूसरे के लिए प्रार्थना क-, नहीं करनी है, अपने हस्बैंड वाइफ, अपने बच्चों, अपने माँ बाप, भाई बहन, बस इनके लिए प्रार्थना करनी है, किसी दूसरे के लिए प्रार्थना नहीं करनी है। जिनको डीएनए में रखना है सिर्फ उनके लिए प्रार्थना करनी है।
ठीक है, ये हुआ आपका दूसरा स्टेप। फिर दूसरे स्टेप के बाद आता है तीसरा स्टेप। तीसरा स्टेप में क्या है, अब आती है, हाँ, तीसरे स्टेप में क्या है कि अब आपको डीएनए ब्रेक करवाना होता है, ठीक है। अगर आप शाम में पहुँचे हैं darbar, ठीक है, और शाम में आपने अर्जी बंधन किया है तो आपको अगले दिन रुक करके अपना संक अपना डीएनए ब्रेक करवाना होगा, ठीक है। वरना अगर आप सुबह में darbar पहुँचे हैं तो लगभग दो या तीन बजे के लगभग होता है, टाइम चेंज होते रहते हैं। और तो आप जो darbar में अनाउंसमेंट होती है उन उन उनको ध्यान से सुने कि भाई हाँ, जो लोग पहली बार darbar आए हैं उनको डीएनए ब्रेक करवाना है तो वो इतने बजे शिव शक्ति हॉल में पहुँच जाएँ। शिव शक्ति हॉल भी मैंने शिव का, karaulisarkarkanpur darbar के दर्शन उसमें बता रखा है कि शिव शक्ति हॉल कहाँ पर है, ठीक है, तो आप उसको देख लें। ये हुआ, ठीक है। और अगर आपको नहीं पता पड़ पा रहा है कि भाई संकल्प करना है तो कहाँ, कैसे, क्या, कितने बजे, तो ना बाबा के darbar के सामने लेफ़्ट साइड में इंक्वायरी है, ठीक है, इंक्वायरी काउंटर बना हुआ है, तो उनसे पता कर लें कि हम फर्स्ट टाइम darbar आए हैं तो हमें अपना डीएनए ब्रेक करवाना है तो कितने बजे होगा, तो वो बता देंगे, कुछ ना कुछ वो हिंट आपको दे देंगे, ठीक है। तो अपना अर्जी बंधन करके आएँ तो अपना डीएनए भी ज़रूर ब्रेक करके आएँ, ठीक है, ताकि तब उसके बाद जो आप हवन या नमन जो भी करेंगे उसका पूरा पुण्य उन्हीं लोगों को मिलेगा जो आपके डीएनए में है, उनको फ़ायदा पहुंचना स्टार्ट होता चला जाएगा, ठीक है। ये चीज़ हुई। अब ये चीज़ होने के बाद में ये देखिए स्टेप नंबर वन पंजीकरण मतलब कि रजिस्ट्रेशन, स्टेप नंबर सेकंड कि भाई आपने अर्जी अर्जी लगाई और बंधन किया, ठीक है, और Maa-Baba के सामने अपनी सारी परेशानियाँ बोली। स्टेप नंबर थर्ड कि भाई आपने अपना डीएनए ब्रेक करवाया, ठीक है, तीन स्टेप हो गए। अब चौथा स्टेप आता है कि भाई अब आपको नौ हवन करने हैं या नमन विधि करनी है। नमन विधि इक्कीस शनिवार और सात अमावस्या, ठीक है। अब आपको नौ हवन करने हैं। नौ हवन या तो आप darbar में रुक करके ही कर सकते हैं या घर पर जा कर के कर सकते हैं, ये आपकी अपनी श्रद्धा है, ठीक है। तो ये करना है, नौ हवन नौ दिन में करें या नौ महीने में करें या नौ हफ्ते में करें, वो आपकी अपनी इच्छा है। लेकिन मेरी साइड से एक सुझाव है कि एक बार में सारा बंदोबस्त कर करा के नौ हवन नौ दिन में लगातार कर लें, ठीक है। लेकिन ध्यान रहे कि बीच में अमावस्या ना पड़े, मतलब अगर अमावस्या पड़ती है तो उस दौरान अमावस्या जब से जब तक है उस एक दो दिन तो रहती है अमावस्या की, मतलब आज जैसे शाम को शुरू हुई तो कल दोपहर तक रही, तो उन दो दिन जो है अमावस्या ना करें, ठीक है। इस चीज़ का ध्यान रखें, अमावस्या के दिन कुछ नहीं करना है, अमावस्या के दिन कोई हवन नहीं करना है, इस चीज़ का आप ख़ास तौर से ध्यान रखें, वरना अगर आप उस दिन कोई हवन करते हैं तो उसका पुण्य आपको नहीं मिलेगा, ठीक है। तो आप darbar में रुक करके नौ हवन करें या घर ले जाएं या फिर ऑनलाइन मंगा लें। उस चौथा नंबर, चौथा स्टेप है आपको हवन करना है या नमन का मैंने एक वीडियो डाल रखी है, आप वो देख लें। यहाँ पर अभी सिर्फ हम हवन की बात करेंगे, ठीक है, हवन विधि की। वनडे वालों के लिए भी एक वीडियो डाल रखी है, तो वनडे वाले वो देख लें, ठीक है। तो आप नौ हवन आपने जैसे घर ले गए या घर पर मंगा लिए या फिर darbar में रुक करके ही कर लिए, ठीक है, ये हुआ। अगर बीच में अमावस्या आ रही है तो अमावस्या पे हवन नहीं करना है, ठीक है। अगर आपके सात हवन हो गए हैं तो सात हवन के बाद आप अमावस्या का कार्यक्रम अटेंड कर सकते हैं। अगर आपके सात हवन नहीं हुए हैं तो आप अमावस्या का कार्यक्रम ना अटेंड करें। हवन देखने को देख सकते हैं, लेकिन जो रात का कार्यक्रम होता है पितृमुक्ति कार्यक्रम, वो आपको अटेंड नहीं करना है, गलती से भी अटेंड नहीं करना है, ठीक है। ये हुआ, आ, आपके नौ हवन हो गए, नौ हवन हो गए। नौ हवन होने के बाद आपको क्या करना है, नौ हवन होने के बाद, और देखिए इसमें सात हवन तो नॉर्मली हो जाएंगे, उसमें साथ में आपको दो यंत्र भी लेने होंगे। एक यंत्र आपको आठवें हवन में रखना होगा और नवा और नवे हवन में एक और जो दूसरा यंत्र लेंगे वो उसमें रखना होगा, ठीक है। इसका यंत्र क्या है, कैसे क्या आगे कैसे क्या सेफ्टी से रखना है अपने घर में ले जा करके, वो मैं चीज़ें किसी दूसरी वीडियो में बताऊंगी कि ऑलरेडी ये वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो रही है, ठीक है। तो आपको आठवें और नौवें हवन में एक एक यंत्र रखना है, इसलिए आपको दो यंत्र भी लेने हैं, इस चीज़ का खास तौर से ध्यान रखें। या अगर आप ऑर्डर कर रहे हैं हवन किट तो साथ में दो यंत्र भी ऑर्डर करें, क्योंकि वो आठवें और नौवें हवन में रखा जाएगा, उसके बिना आठवां और नौवां हवन नहीं करना प्लीज़, ठीक है। ये आपके नौ हवन हो गए। आपका पहला स्टेप हुआ पंजीकरण, रजिस्ट्रेशन मतलब, दूसरा हुआ अर्जी बंधन कर लिया आपने, तीसरा स्टेप हुआ डीएनए ब्रेक करवा लिया, चौथा स्टेप हुआ कि आपने अपने नौ हवन कर लिए, ठीक है। नौ हवन करने के बाद अब आपको darbar आना है। इसके लिए आप एक बार वो वीडियो ज़रूर देख लें, मैंने एक वीडियो डाल रखी है कि परिवार के किन किन सदस्यों का आना ज़रूरी है darbar, कौन सी प्रक्रिया के लिए परिवार के सदस्यों का होना ज़रूरी है, आप एक बार वो वीडियो देख लें, ठीक है। अब आपका चौथा स्टेप हो गया। पांचवा स्टेप आता है, यंत्र स्थापित भी कर लिए नौ हवन के दौरान, ठीक है। अब फिफ्थ स्टेप आता है, पांचवा स्टेप आता है कि भाई अब आपको जो है अपना ब्लैक मैजिक करवाना है, ठीक है, ब्लैक मैजिक कटवाना है। तो आप और आपके परिवार के सदस्य आ गए, मतलब आपके डीएनए के सदस्य आ गए और एक दिन में ब्लैक मैजिक कट गया। अगर ब्लैक मैजिक नहीं कटता है तो उसके लिए क्या चीज़ें हैं वो मैंने उस वीडियो में डाल रखी है कि darbar के किन किन लोगों, मतलब डीएनए के किन किन लोगों का आना ज़रूरी है पूरी प्रक्रिया करने के लिए, ये सारी चीज़ें तो आप वहाँ से देख लें, ठीक है। वो अगर ध्यान रहा मेरे को तो मैं इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी, ठीक है, वो वीडियो का लिंक। ये चीज़ हुई।
ब्लैक मैजिक हुआ, ठीक है। फिफ्थ नंबर का स्टेप है ब्लैक मैजिक। ब्लैक मैजिक कट गया सबका। जब एक बार डीएनए के सभी लोगों का ब्लैक मैजिक कट जाता है, उसके बाद नेक्स्ट स्टेप आता है। अगर सबका कटना चाहिए उसके बाद ही आप दूसरा स्टेप कर सकते हैं, मतलब नेक्स्ट स्टेप कर सकते हैं, अगला स्टेप कर सकते हैं, ठीक है। तो सिक्स्थ स्टेप आता है स्मृति चिकित्सा का, ठीक है। तो सिक्स्थ स्टेप आता है स्मृति चिकित्सा का। स्मृति चिकित्सा एक दिन में हो जाएगा सबका, डीएनए के सभी लोग आए हुए हैं तो, ठीक है। तो सिक्स स्टेप है स्मृति चिकित्सा। पहला स्टेप कौन सा था? पंजीकरण यानी कि रजिस्ट्रेशन। दूसरा स्टेप था अर्जी बंधन, तीसरा स्टेप था डीएनए ब्रेक, चौथा स्टेप था नौ हवन और यंत्र स्थापना, ठीक है। फिफ्थ स्टेप था ब्लैक मैजिक, ब्लैक मैजिक कट गया। सिक्स स्टेप था स्मृति चिकित्सा करवाना, स्मृति चिकित्सा हो गई, ठीक है। अब आता है सेवेंथ स्टेप कि अब आपके सारी ये चीज़ें हो गई हैं, अब एक लास्ट स्टेप बचता है मारण, ठीक है। तो मारण के लिए आपको ऊर्जा आरोग्य वृद्धि हवन करना होता है, ठीक है। तो ऊर्जा आरोग्य वृद्धि हवन होता है इक्कीस हज़ार रुपये का। तो जब आपकी स्मृति चिकित्सा हो जाती है उसके बाद आपका आरोग्य हवन बचता है। तो आरोग्य हवन आपको करना कंपलसरी है मारण कटवाने के लिए, अदरवाइज़ darbar की अगर आप ये इतनी प्रक्रिया कर लेते हैं और मारण नहीं कटवाते हैं तो आपको परेशानियाँ दिखेंगी, बहुत गंदी गंदी तरीके से दिखेंगी। मैंने अपना मारण नहीं कटवाया था तो मेरी नाक से ब्लड आना शुरू हो गया था, पॉटी से ब्लड आना शुरू हो गया था, ऐसे ऐसे चीज़ें होनी शुरू हो गई थी। तो अब ठीक है, मैं इन चीज़ों के ज़्यादा डिटेल में नहीं जाऊंगी। तो परेशानियां होती हैं, इसलिए जब इतना सारी चीज़ें कर रहे हैं तो ये भी करना ज़रूरी है, ठीक है। बहुत परेशानी हो जाती है अगर मारण नहीं कटवाते हैं तो, इसलिए मारण कटवाना ज़रूरी है। तो अब आपका स्मृति चिकित्सा होगी। स्मृति चिकित्सा करवाने के बाद अब आप अपना ऊर्जा आरोग्य हवन कीजिए, ऊर्जा वृद्धि हवन कीजिए, दोनों का नाम एक ही है। ऊर्जा वृद्धि हवन मिलता है इंक्वायरी काउंटर पर बाबा के darbar के सामने लेफ़्ट साइड में, ठीक है, बाएं साइड में ऊर्जा आरोग्य हवन वहाँ आपको लेकर के वो छोटा सा संकल्प कराते हैं, वो संकल्प करके ऊर्जा आरोग्य वृद्धि हवन आपको मिल जाता है। फिर आप अपने परिवार के सदस्यों के साथ वो ऊर्जा आरोग्य हवन अपने या तो घर में कर सकते हैं या दर, darbar में रह करके कर सकते हैं। मेरी आपको राय ये है, darbar में रह करके कीजिए, माँ के darbar में बैठ करके कीजिए और परिवार के सभी सदस्य बैठ करके कीजिए, मतलब डीएनए के सभी सदस्य बैठ करके कीजिए, बहुत अच्छा लाभ मिलता है, एक एक परेशानियां ख़त्म हो जाएंगी आपके शरीरों की, ठीक है। और शरीरों की तो होंगी होंगी, साथ में जो काम नहीं बन रहे हैं उन जगहों से भी वो नेगेटिविटी हट जाएगी, क्योंकि वहाँ पर पॉजिटिविटी पहुँच जाएगी। तो इसलिए ऊर्जा वृद्धि हवन में सब लोगों हों तो बहुत ज़्यादा अच्छा है। देखो लाइफ बहुत अच्छी हो जाएगी, इसलिए कह रही हूँ कि ब्लैक मैजिक, स्मृति चिकित्सा और ऊर्जा वृद्धि हवन में आप सब लोग शामिल हों, डीएनए के सभी लोग, ठीक है। इवन जो दर, नौ हवन है, नौ हवन भी घर पर ले जाके डीएनए के सभी लोग बैठ करके करें, बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा, ठीक है।
ऊर्जा वृद्धि हवन हो गया। अब ऊर्जा वृद्धि हवन होने के अगले दिन मारण का संकल्प होता है शिव शक्ति हॉल में ही साढ़े आठ या नौ बजे के समथिंग, वो आप सुनते रहना, अनाउंसमेंट होती रहती है तो वहाँ पर आपको पता लग जाएगा कि भाई जिनका मारण का संकल्प होना है वो इतने बजे darbar पहुँच जाएँ। मेरे हिसाब से साढ़े आठ नौ बजे ही होता है, तो उतने टाइम पर आप darbar मतलब शिव शक्ति हॉल पहुँच जाएँ और तब आप अपना मारण का संकल्प कर लें। और मारण ऊर्जा वृद्धि हवन अगर आपने कर लिया तो मारण का संकल्प कर लें। मारण का संकल्प करते ही आपका मारण कट जाएगा और तीन महीने तक धीरे धीरे करके वो गंदगी निकलती रहेगी, मारण की भी और वैसे भी, ठीक है। तो उसके लिए आप परेशान ना हो कि अरे हमें परेशानी क्यों हो रही है, वो परेशानी नहीं हो रही, वो परेशानी निकल रही होती है, ठीक है। तो ये चीज़ हुई। अब आपकी सारी चीज़ें हो गई हैं। पहला स्टेप पंजीकरण हो गया, मतलब रजिस्ट्रेशन हो गया। दूसरा स्टेप आपका अर्जी बंधन हो गया। तीसरा स्टेप आपका डीएनए ब्रेक हो गया। चौथा स्टेप आपका ये हुआ, चौथा स्टेप आपका नौ हवन हो गए। पांचवा स्टेप आपका हुआ है ब्लैक मैजिक हो गया। छठा स्टेप आपका स्मृति चिकित्सा हो गया। सातवां स्टेप आपका, सातवां स्टेप जो है आपका मारण का हो गया, ठीक है। अब इसके बाद आपको एक अमावस्या अटेंड करनी ही करनी है, ठीक है। इसके बाद आपको एक अमावस्या अटेंड करनी ही करनी है। परिवार डीएनए के सभी लोग आ सकें तो बहुत अच्छी बात है, नहीं आ पा रहे हैं तो कोई भी एक व्यक्ति darbar आ जाए और जो भी नेक्स्ट अमावस्या पड़े जल्दी से जल्दी अमावस्या करनी है, क्योंकि उसमें आ, मतलब एक दो पितृ रह जाते हैं आ, मुक्त होने से, उनको ज़बरदस्ती छोड़ा जाता है, वरना मोस्टली जितने पितृ होते हैं उनका संहार या मुक्ति उनके कर्मों के हिसाब से आपके नौ हवन करने के दौरान हो जाती है। लेकिन एक दो पितृ एनर्जी आप लोगों के अंदर रहे, इसलिए पितरों को, एक दो पितरों को रहने दिया जाता है, ठीक है। तो पितरों को मुक्त कराना है हमें, तो जो भी नेक्स्ट अमावस्या पड़े आपकी ये सारी प्रक्रिया करने के बाद आपको तुरंत से darbar आकर के अपनी अमावस्या करनी है, हवन करना है। शाम रात को पितृमुक्ति कार्यक्रम होता है वो अटेंड करना है, जिससे कि क्या है आपके पितृमुक्त हो जाएंगे और आपकी एक एक प्रक्रिया हो जाएगी, ठीक है। टोटल ये सात आठवां स्टेप जो था अमावस्या का आखिरी, ठीक है, ये आठ स्टेप आपको करने होते हैं। आपने ये आठ स्टेप कर लिए, समझो आपने हर एक परेशानी से मुक्ति पा ली। अब आप आठ स्टेप करने के बाद आपकी ये इच्छा पर निर्भर करता है कि आपको गुरु दीक्षा लेनी है या नहीं। गुरु दीक्षा लेने के अलग एक लाभ है, तो गुरु दीक्षा के टॉपिक पर मैं जल्द ही वीडियोस बनाना शुरू करूंगी, लेकिन उससे पहले मैं और सारी वीडियोस बना रही हूँ जो कि सारी प्रक्रिया है उस पर मैं वीडियोस बना रही हूँ, ताकि आपके गुरु दीक्षा से पहले जितनी भी कार्यक्रम रहते हैं उनको लेकर के आपके डाउट्स ख़त्म हो, ठीक है। तो मेरे हिसाब से एक एक डाउट यहाँ पर क्लियर हो गया होगा। तो आप हाँ ठीक है, और बाकी एक बार फिर भी कोई doubt रह जाता है किसी भी चीज़ को लेकर के, तो maababakipyariharshii जो चैनल है उसमें वीडियोस में जा कर के एक एक वीडियो आप देख लीजिए, आपके एक एक doubt क्लियर हो जाएगा। किसी भी तरह की कोई भी परेशानी है, किसी को किसी भी तरह का रोग है, किसी भी तरह की दिक्कत आ रही है अपने करियर में, या फिर कहीं कुछ भी काम नहीं बन रहा, कैसा भी कुछ, शरीर में कोई परेशानी है, कैसी कुछ है, घर में आ, मतलब कलेश रहता हो, लड़ाई झगड़े रहते हों, किसी भी तरह की कोई परेशानी हो, सही बता रही हूँ, यकीन करना एक एक परेशानी इन चीज़ों से ठीक हो जाएगी। आप ये आठ स्टेप अपनाएं darbar से जुड़ करके, आपकी एक एक परेशानी ख़त्म हो जाएगी। और एक चीज़ और बता दूं, अगर आप अभी आपकी फाइनेंशियल स्थिति अच्छी नहीं है और आप नहीं कर पा रहे हैं, देखो स्थिति तो ये इसकी इस नेगेटिविटी की वजह से अच्छी नहीं हो रही है, है ना, तो कैसे भी करके पैसे का इंतज़ाम करके ये करें। नहीं कर पा रहे तो नमन विधि करें, इक्कीस शनिवार सात अमावस्या, वो भी नहीं कर पा रहे तो जब तक ये चीज़ें नहीं हो पा रही तो आप माँ बाबा से लगातार प्रार्थना करें कि वो आपको इस लायक बनाएं कि आप darbar के ये सारी प्रक्रिया अपना करके परेशानियों से मुक्ति पा सकें। ठीक है, अगर ये भी ये करें लगातार, और साथ ही जो मैंने वीडियोस डाल रखी कि घर से बाबा का नमन कैसे करें, ठीक है, तो आप वो वीडियोस ज़रूर देखें। दो तीन चार वीडियोस डाल रखी हैं तो आप वो वीडियो ज़रूर देखें। ठीक है, उससे आपको पता पड़ेगा कि घर से नमन कैसे करना है। जब आप घर से नमन करने लगेंगे ना तो आपके बहुत काम बनने लगेंगे। मैंने वो वीडियो डाली थी तो उसमें ही लोगों के बहुत अच्छे अच्छे कमेंट्स आ गए थे कि लोगों के जॉब्स तक भी लग गई थी सिर्फ नमन करते हुए। ठीक है, तो जब जॉब होगी तो भी पैसा भी होगा, तो जब लोगों को इतना अच्छा अच्छा फ़ायदा हो रहा है तो आप भी ऐसे फ़ायदा लीजिए। ठीक है, और हाँ, बस आप ये चीज़ें कीजिए। और फिर भी अगर कोई doubt बचता है तो प्लीज़ आप कमेंट करें, लेकिन कमेंट करने से पहले इस चैनल की वीडियोस दे, ज़रूर देख लीजिए सारी की सारी, जिससे कि आपको कमेंट करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। ठीक है, और बस हो गया। जय बाबा की।